नेक्स्ट एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल पर। आज के ही द हिंदू न्यूज़पेपर में एक और टॉपिक है जिसको हम GS paper number three defence and security के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक करेंगे। बात यहाँ पर हो रही है कि जो हमारी Cabinet Committee है ऑन Security, इन्होंने 19,000 करोड़ रुपए की एक बड़ा मेगा जो डील है उसको अप्रूवल दे दिया है। और जो ये डील है ये किसके लिए है? हमारी Navy के लिए। और Navy को क्या प्रोवाइड करवाने के लिए है? BrahMos missiles. तो हमारी Navy के लिए BrahMos missiles खरीदे जाएंगे, उसके लिए एक बहुत बड़ी यहाँ पर डील हुई हुई है। ठीक है, अब किससे खरीदे जाएंगे? BrahMos एरोस्पेस से। सिंपल सी बात है, BrahMos एरोस्पेस एक ऐसी कंपनी है जो इंडिया और रशिया दोनों ने मिलकर एस्टेब्लिश कर रखी है, दोनों मिलकर काम करते हैं। तो कहने का मतलब है BrahMos एरोस्पेस एक जॉइंट वेंचर है। ये क्या करते हैं? ये BrahMos एरोस्पेस BrahMos मिसाइल को प्रोड्यूस करते हैं। ऐसी BrahMos missiles दोस्तों यहाँ पर ये होती हैं। इस मिसाइल में कुछ खास बात है, मैं आपको आगे बताऊंगा। तो भारत और रशिया दोनों मिलकर इस मिसाइल को डेवलप कर चुके हैं। ठीक है, ध्यान रखना, दोनों ने मिलकर इस मिसाइल को तैयार किया हुआ है। तो अभी यहाँ पर ये जो बहुत बड़ी डील हुई है, एक मेगा बूस्ट डील हमने देखी है, इससे इंडियन Navy को एक बहुत बड़ा सपोर्ट मिलेगा, जिसके तहत हम 19,000 करोड़ रुपए से ये डील करेंगे। और इसमें इसको बेसिकली अप्रूवल भी मिला है, अभी चीज़ें फाइनलाइज नहीं हुई बट अप्रूवल मिल गया है। जिस रुपए में, इतने रुपए में दोस्तों 200 BrahMos ये सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल्स हमको प्राप्त होंगी। हमारी इंडियन Navy और ज़्यादा मजबूत होती हुई नजर आएगी। ठीक है, और जो ये कॉन्ट्रैक्ट है ये केवल अभी अप्रूवल मिला है, साइन कब होगा तो मार्च के पहले सप्ताह में साइन हो जाएगा, ऐसा भी बताया गया है। ये कॉन्ट्रैक्ट किस किस के बीच में साइन होगा? BrahMos एरोस्पेस और ministry of defence. BrahMos aerospace basically क्या है? वही जॉइंट वेंचर जो भारत और रशिया ने मिलकर एस्टेब्लिश कर रखा है, दोनों मिलकर यहाँ पे BrahMos missiles को बनाते हैं। दूसरी तरफ भारत का हमारा जो डिफेंस मिनिस्ट्री है वो, ठीक है, तो ये दोनों मिलकर क्या करने वाले हैं, ये डील को साइन करने वाले हैं। अब जो BrahMos है दोस्तों, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इंडिया की Navy के लिए ये एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, ऑलरेडी प्ले कर रहा है। और दूसरी तरफ देखोगे ये जो BrahMos मिसाइल है ये इंडिजीनियस, इंडिजीनियस मिसाइल्स, यानी कि हमने खुद से बनाए हुए हैं, हमें रशिया का थोड़ा सपोर्ट मिला है और इसमें मैक्सिमम रोल इंडिया का है। समझ गए। अब एक इंडिजनाइजेशन का कॉन्सेप्ट जब आता है तो यहीं पर कई सारी जो कंट्रीज हैं उन्होंने अपनी दिलचस्पी दिखाई है BrahMos missiles में। और दोस्तों फिलीपींस नाम का जो कंट्री है वो भारत से इन मिसाइल्स को परचेज कर रहा है। तो BrahMos missiles ऑलरेडी यहाँ पर जल्दी फिलीपींस को एक्सपोर्ट की जाएंगी और फिलीपींस दुनिया में पहला कस्टमर होगा जो यहाँ पे हमसे BrahMos missiles को परचेज करेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि जो हमारे BrahMos एरोस्पेस जो कंपनी है इसको जो हेड कर रहे हैं अतुल राणे साहब, इनका कहना यह है कि अभी तो हम फिलीपींस को ये मिसाइल बेच रहे हैं, लेकिन आगे हमारा टारगेट है कि जो पीएम मोदी ने एक टारगेट बनाया है कि भारत आने वाले समय पर पाँच बिलियन डॉलर का डिफेंस आइटम एक्सपोर्ट करेगा, वो पूरे टारगेट को हम जल्द से जल्द अचीव करेंगे। अभी के लिए फिलीपींस ने लगभग 375 मिलियन डॉलर की डील की है, जिसके तहत हम इनको ये BrahMos missiles प्रोवाइड करवाएंगे। उसके बाद धीरे धीरे 2025 तक हम 5 बिलियन डॉलर तक के हथियार अलग अलग देशों को बेचेंगे। ये इंडिया के डिफेंस एक्सपोर्ट के मामले में एक बहुत बड़ी जीत होगी। तो ये हमारा न्यूज़ आर्टिकल हो गया, ये आपको पूरी की पूरी जो खबर है वो समझ में आ गई। अब खबर को थोड़ा साइड करते हैं क्योंकि ये जो न्यूज़ है वो एग्जाम में इतनी हेल्प नहीं करेगी। आपको इसी करंट को स्टैटिक डेटा से जोड़ना होगा। तो यहाँ पर स्टैटिक क्या है, आपका BrahMos मिसाइल हो गया। तो BrahMos मिसाइल क्या है, इंडिया रशिया के थ्रू, दोनों के थ्रू मिलकर बनाई हुई एक फास्टेस्ट क्रूज मिसाइल, ठीक है, एक क्रूज मिसाइल है, ध्यान रखना। बाकी दोस्तों बोला जाता है कि दुनिया के अंदर में एक अच्छी खासी स्पीड वाली मिसाइल है जिसकी जो स्पीड है वो है मार्क 2.8, यानी कि जो साउंड की स्पीड होती है, जो ध्वनि की गति होती है, उससे 2.8 गुना ज़्यादा तेजी से ये मिसाइल चल सकती है। अब क्वेश्चन ये भी आता है कई बार, कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया वनडे एग्जामिनेशंस में कि जो ये BrahMos नाम है, ये नाम कैसे पड़ा, इस मिसाइल का नाम BrahMos ही क्यों रखा गया? तो दोस्तों BrahMos बेसिकली दो नदियों का नाम है, एक ब्रह्मपुत्रा और दूसरा मॉस्कवा। तो ब्रह्मपुत्रा जो भारत की नदी है, मॉस्कवा जो रशिया की नदी है। तो इन दोनों नदियों के ऊपर यहाँ पे इस मिसाइल का नाम BrahMos मिसाइल रखा हुआ है। ये मिसाइल दो स्टेज वाली है, इसमें एक सॉलिड प्रोपेलेंट इंजन है पहले पहले स्टेज के अंदर में, और दूसरे स्टेज में यहाँ पर लिक्विड रामजेट इंजन का यूज किया हुआ है, ठीक है। मल्टी प्लेटफॉर्म मिसाइल है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एक ऐसी मिसाइल जिसको हम कहीं से भी लॉन्च कर सकते हैं। कई बार कुछ रिस्ट्रिक्शंस होते हैं ज़्यादातर मिसाइल्स में कि भाई आप इसको यहीं से लॉन्च कर पाओगे बस, लेकिन इसमें अच्छी बात यह है चाहे आप इसको ज़मीन से लॉन्च करो, चाहे हवा से लॉन्च करो, चाहे समुद्र से लॉन्च करो, इसमें मल्टीपल कैपेबिलिटी जो कह सकते हो कि लॉन्च करने के तरीके हैं वो यहाँ पर नज़र आते हैं, और पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ में। और उससे अच्छी बात, कई बार ऐसा होता है मिसाइल्स केवल दिन में लॉन्च करे जाएंगे, नहीं तो वो अपना सटीक तरीके से लॉन्च नहीं हो पाएगा, टारगेट को मिस कर देगा। इसके साथ ऐसा कुछ नहीं है। वेदर कंडीशन कैसा भी हो, चाहे दिन हो चाहे रात हो, आप BrahMos मिसाइल को फुल एक्यूरेसी के साथ में लॉन्च कर सकते हो। इसमें बस खाली क्या है, आपने एक बार लॉन्च कर देना है, उसके बाद सीधा भूल जाना है, सीधा बिना गाइडेंस के अपने टारगेट को ये हिट कर लेगा। अब दोस्तों इसी मिसाइल के अंदर में पिछले कुछ समय पर ढेर सारे डेवलपमेंट्स हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल अप्रैल 2022 के अंदर अगर आप देखोगे तो एंटी शिप वर्जन जो है BrahMos सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का, इसको सक्सेसफुली टेस्ट किया हमारी इंडियन Navy के थ्रू। फिर जनवरी 2022 के अंदर भी क्या होता है, एक और सी टू सी जो वेरिएंट है इसको यहाँ पर टेस्ट किया गया। तो ऐसे बहुत सारे जो वेरिएंट्स है, बहुत सारे जो वर्जन्स हैं BrahMos मिसाइल के, वो धीरे धीरे और भी लॉन्च होते हुए हमारे पास में आए हैं।